एक व्यापारी था हीरों का व्यापारी, दिल्ली से बंबई जाता था, सफर किया करता था, अक्सर जाना होता था, दो रात का सफर होता था ट्रेन में, एक दिन एक चोर पीछे लग गया, दिल्ली से बेठा और दिल्ली से बेठते ही चोर ने प्लानिंग कर ली, अच्छा, से टार्त रिको जागरं करना कां तो जल्दी सो गया जेसे ही चोर शाम हुई और जल्दी सो गया सेड़ी दस बजे रात को सोने वाले थे उससे पहले अपनी पोड़ के निकाल ाइब में रख दी चोर को दो बजे उठा सेड़ी का पूरा चेक कर लिया सामान गया क्यों स्विद दो से पांच बजे तक देखता रहा, फिर थक के सो गया, कल देखेंगे, सेड़ जी पांच बजे उठे, पोटली निकाली, वापस अपनी जेम में रख ली, अभी तो एक रात हुई है, दूसरी रात को चोर फिर स्याम को सो गया, और सोती सेड़ जी वापस दस बजे सोने से पेले अपनी पोटली उसकी जेम में रख दी, वो वापस एक दो बजे उठा, सेड़ जी को पूरा चेक कर लिया, खंगाल लिया, लेकिन पोटली नहीं मिली, शुबह आठ बजे मुलाकात हुई, और बाची सुरू हुई मुंबई सेंटरल पे, चोर ने बोला, बापु, मै चोरी छोड़ दूँगा, मेरा बाप, मेरा खांदान, सब चोरी छोड़ देगा, तू सिर्फ ये बता दे, छुपाई किदर थी, सेड़ जी ने बोला, मुर्क, पूरा विश्व दूसरों की तरफ निगाएं करता है, कभी खुद की तरफ निगाएं नहीं करता, अगर तु तू चोर नहीं था, तू मालिक था रे मालिक, लेकिन तू जीवन भर जैसे दूसरों के में देखता रहा, ऐसे तू मेरी तरफ ही देखता रहा, अपना सुक तो अपने में है, भाई ये वस्तु में वेर्थ प्रियास, जग का सुक तो सन भंगुर है, जूटे हैं उसके जूशार, खुट का सुक तो